कर दो है मेरा नाम कुनाल शर्मा है और मैं पर्सणल ट्रेनर हूं आज मैं आपको ट्रेन करने आए हूं आप देख रहे हैं ready steady fit आज का जो workout है हम जो कर रहे हैं उसका नाम है cardio workout cardio workout means heart से connected इसके क्या benefit है long term में इसके क्या फाइदें हैं और इसको ना करने से क्या नुकसान है वह आपको बताने जा रहा हूँ शॉट में कार्डियो से सबसे बड़ी जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम सॉल्व होती है वो आपका लिपिट्स प्रोफाइल सॉल्व होता है जो बहुत ही अच्छा हो जाता है इसके इलावा हार्ट का एफिशेंसी ओवरॉल इंप्रूव हो जाता है आपका बलड सर्कुलेशन इंप्रूव हो जाता है मेंटली आप जाला अलर्ट हो जाते है एनर्जी लेवल बढ़ जाता है ये सारे हैं बेनेफिट्स कार्डियो के आपने सुना होगा ट्रेड्मिल पे चलते हैं रोड पे चलते हैं अच्छे नौ जवान लोगों को लड़कों को हार अटेक होने शुरू हो जा रहे है इसका यही सबसे बड़ा फाइदा है कार्डियो वर्काउट का कि आपको हाट की प्रॉब्लम सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम आज के चल रही है वो कभी नहीं होगी दूसरा बेनेफिट कार्डियो के कारण यह है ओबिसिटी ओवर्वेट जो वेट हास्टू कम डाउं काड़ियो के साथ बेट आएगा ही आएगा अगर आप सिर्फ पांच बढर यह चार बार हते में वॉख भी कर लें तब भी उसका बेनेफिट आपको काॉड्यो बैनेफिट मिलेगा आपको वेट में मिलेगा है आपका बेट नीचे आएगा जिसके कारण आपका हाड का आपका आपका ओवराल एफिशेंसी जो काम करने का है इंपरूब होगा so my friends focus on your cardio workout today and enjoy with me cardio workout part two first exercise spot jogging so let's start बड़े अराम से बड़े ध्यान से बड़े अराम से स्पीड को पिक अप करना है हातों का movement देखिए पैरो का movement देखिए अराम से footsteps बहुत ही अराम से लैंड होईंगे speed बड़े अराम से पिक अप करना है खास करके morning time में नीज को warm-up ankles को warm-up करना है पहले before we pick up the speed hand straight open hands मुठी नी बानना है slowly slowly speed pick up करना है जिखान से देखिए मेरको 30 to 40 seconds breathing के साथ imagine आप रेस कर रहे हैं और रेस में बड़े अराम से speed लेके फिर pick up the speed बड़े ध्यान से स्टमक टाइट करते हुए आपका हार्ट रडू पर आ जाएगा breathing करते रहना है breathing hold नहीं करना है ओके कार्डियो वेस्कुलर एक्टिविटी जो हमने की है जो कार्डियो वेक्स कुलर वरक उट किया है सेकिंड पार्ट का सेकिंड एक्सराइज है हाइज तो बड़े ध्यान से देखिए और बड़े अराम से कीजिए यह प्रोग्रेशन लेवल है स्पोर्ट जोगिंग का स्पॉर्ट जोगिंग का नेक्स स्टेप हाई नीज है जब आप स्प्रिंटिंग करते तो नीज हाइज होता है तो जो थ्यान से देखेए कर नीज को ऊपर रखना है breathing के साथ अबहे णीज मीचे नहीं रहेंगे अ अ यह अ अ अ warm up हो चुके हैं, speed, landing soft, हाथों का पॉजिशन, breathing, knees high, let's start, next exercise, cardio workout, part 2, third exercise, seal jacks, हातो का पॉजिशन, landing, soft, breathing, chest को खोलना है पूरा, 30 to 40 second, cardio workout, cardio, push yourself now, cardio workout, part 2, climates, बड़े ध्यान से, बड़े अराम से, कोर को चंट्रोल करते हुए करना है, let's start, breathing के साथ, your look is up, आप क्लाइम कर रहे हैं, wall को, knees, आप high भी रख सकते हैं, low भी रख सकते हैं, soft landing, हाथों का मूममें चेंज हो गया है, stomach tight, soft landing, breathing is very very important, okay friends, आज आपने चार वीडियो देखे, जिसमें आपने चारो कार्डियो वर्काउट्स दिफेंट तरीके से देखे, आज आप जो चैनल देख रहे हैं, वो रड़ी सेडी फिट चैनल है, इसको सब्सक्राइब कीजिए, अपने कॉमेंट्स बेजिए, अगर आपको उन चारो वीडियो में से कोई प्रॉब्लम है, तो उसके बारे में कोई क्वेश्चन है, तो हमें अपने कॉमेंट्स बेजिए, हम आपको आपको आंसर देंगे, I hope you enjoyed the whole videos, and in future I'll guarantee you, अगर आप ये चारो वीडियो करते रहेंगे, तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, ना तो diabetes, ना obesity, ना hypertension, ना cardiovascular, any problem. So, my friends, enjoy and stay fit.